कि आई हलो स्टुदेंट्स वेलकुम बैक टू फीजिक्स क्लास तुट्स आज हम यहां पर बिए से किर्श सेकेंड यह समेस्टर थर्ड पेपर वन जो कि आपका है थर्मोडिनमिक प्रोग्राम्म प्रोग्रामिंग एंड तर्मोडायनिक आपका फॉर्स पेपर है उसमें हम 3 करें लेक्चर 1 & 2 के अंदर आपका computer organization the most important topic आपका complete हुआ है आज की lecture के अंदर हम करेंगे binary representation complete करेंगे बिटा ये binary representation ठीक है binary representation का topic करेंगे आज की lecture के अंदर तो सबसे पहले देखो आपने इसमी क्या करना है मैंने आपको ये बताया था कि जो computer है वो सिर्फ अपना binary language समझता है ये तो हम मैंने आपको last जब हम computer organization पट रहे थे तब ही बता दिया था कि binary language समझता है binary का मतलब होता है अपना 0 & 1 की language ठीक है यानि कि अब हमें क्या करना पड़ेगा number system भी जानना पड़ेगा आपने कई कई बार ये देखा होगा कि add या subtract होके आपके कई नमबर तो ऐसे होते हैं जो उनकी position पर depend करते हैं कई ऐसे होते हैं जो position पर depend नहीं करते हैं जैसे सुबोज आपने लिखा 10 प्लस 2 ठीक है यह बनाएगा आपका 12 चाहिए आप इसको 2 प्लस 10 लिख दो क्या 10 की position चेंज होने की वज़ेसे इनका sum चेंज हो रहा है नहीं यह तो हमेशे ही 12 आएगा लेकिन हम कई बार positional चीज भी लेके चलते हैं जैसे आपका इकाई धाई सेकड़ा 1000 की form में आता है कि 1023 है ठीक है इसके अंदर हम करते हैं कि 3 इंटू में 10 raise to power 0 होता है प्लस में 2 x 10 होता है प्लस में 0 x 10 की power 2 होता है प्लस में 1 x 10 की power 3 होता है तो अगर इन में से किसी की भी position चेंज हो जाती तो इसकी पूरी की पूरी value आपकी क्या हो जाती चेंज हो जाती समझ रहे हो ना तो इस space पे अपना क्या होता है दो type के number system होते हैं तो पहले आपको प पारे में पता होना चाहिए कि actually में कि नंबर से डीЛ करेंगे तो नंबर सिस्टम क्या है यह तो position पर डिपेंड कर रहा है यह नहीं कर रहा यहां पर कर रहा है तो क्या होता है लिपेंड करने पे और क्या होता थाГ can न घर बडिग ढुडिघ इसको भी कि सबसे पहले हेडिंग दालिए number system, ठीक है, number system, क्या है actually number system, number system यह उता है बिटाओ कि कोई भी numeric expression को लिखने का वे ही, हमारा वो ही system क्या के लाएगा, आपका number system के लाएगा, ठीक है, तो आप लिखिये, it is a writing system for expressing number is known as number system okay it is of two type what positional number system and non-positional number system it is of two types who are they? positional number system and second one is non-positional number system in your mind you will have a strike in your mind that the position of the weightage depends on the weightage if this weightage is 10,0 weightage if this weightage is 10,0 weightage if this weightage is 10,0 weightage does not have a positional number system which is non-positional number system define this positional number system positional number system it is the number system in which weight of each digit depends on its relative position of number ठीक है जैसे कि आपके यह decimal वग्यारा के अंदर आ गए और binary number system, octal number system यह सारे के सारे फिर कैसे हो गए आपके positional number system ही हो गए है for example अभी तक तो आपने 0 से 9 तक काउंटिंग पढ़ी है वह कौन से होते हैं decimal number system ही तो होते हैं ठीक है और और को किसी उसमें फॉर्म में जैसे 0 & 1 ही खाली 2 ही फॉर्म थी तो वह binary की फॉर्म में भी है तो खाली अपने 0 to 9 होते हैं मतलब 9 होते हैं तो वह कौन से होते हैं आप से बाइनरी नमबर सिस्टम फिर है ऑक्टल नमबर सिस्टम दिन आपका हेग्जर डेसि मल नमबर सिस्टम थीक है यह सारे के सारे ही किस पर उसके रिलिटी पोजिशन के वैटेश पर डिपेंड करता है ठीक है सिकेंड कि नॉन पॉजिशनल नंबर सिस्टम नॉन पॉजिशनल नंबर सिस्टम नाम सही है बटा जो उसकी रिलेटिव पॉजिशन की बेटे इस पर ना डिपेंड करें वो क्या हो जाएंगे इस टाइप के नंबर सिस्टम नॉन पॉजिशनल नंबर सिस्टम हो जाएंगे लिखतीजे It is a number system which does not involve the weightage corresponding to each position of a digit in the number, okay? For example, 17 in this system represents 17 that is 10 plus 5 plus 2 So, your symbol is added here If it comes here, it will also be 17 10 will also be 17 So, value of each symbol is added regardless of its position Okay? So, this is done Now, what do we need to do in it? Now, you have read both types Okay? Now, we have read decimal number system Then, we have read binary number system We will read the positional number system We will read all of them Okay? So, main is our binary representation Okay? Because main is our number system Like we read We are reading 0 to 9 So, we have to read decimal Okay? Now, we have to do decimal and we have to do decimal This is important in your paper Okay? Okay? If you don't do this Octal, hexadecimal Do not do this Okay? But decimal to binary binary to decimal conversion This is your must So, we need to do this So, we will start this Now, you have to add heading Decimal number system Then, we will do binary number system Okay? So, we add heading Decimal number system Okay? Decimal number system To decimal Okay? So, if we ask them You all know decimal To 9 Which is the total How many? Ten digits Where the number system Ten digits The total So, what do you say? Decimal number system Is it? That's the decimal number system Is it? If you give a digit Decimal What will you say Then, I will tell you आपको उसके according लिख देना, ठीक है, तो आप डेसिमल नंबर सिस्टम के अंदर लिखिये, कि in this there are 10 digits to be used, that is from 0 to 9, ठीक है, तो आपका ये हो जाएगा, So, the base of this system is 10, क्योंकि हम इसके अंदर 10 digits उसमें यूज करते हैं, तो बेस तो बही बताएगा, आप जैसे, suppose, आप कोई भी उसमें लिखते हो, ठीक है, आपा लिख दिया 32, तो यूजली आपा इसके बेस में 10 लगाता है, क्योंकि 32 क्या है, जो डेसिमल नंबर सिस्टम के बीच यानि की 302 डेसिमल के उसमें आती है, तो आपके इसको डेसिमल तो जनरली आपके इसको कैसे लिखते है ऐसे यूजल के अपके 10 होता है, ठीक है, प्लेकिन नॉर्मली हम यही यूजली तो हर नंबर के पीछे आपके बार बार लिखके नहीं दिखाते कि यह 10 आ रहा है, यह क्टें कर दिखान डिक अना हुआ है कि ये लिखेंगे उसने हैं उसने है कि लिखेंगे लेकिन उससे कि गी stesso भी तो पर तो तो हम जरूब भाण उसको यू Awesome बेस 10 को ठीक है हम जब सिंपल लिखते है 32 लेकिन वह बोला इसमें जाता है डेसिमल में ही बोला जाता है ठीक है तो अब आपके मन में यह आ रहा होगा कि अगर हम कोई नंबर ले रहे हैं तो उसको 10 बेस में कैसे लिखेंगे तो एक्जामपल ले लिए मैंने सुपोज 25.57 है इस इन डेसिमल ठीक है तो आपका 25.57 को लिखा कैसे जाएगा 20 प्लस 5 प्लस 0.5 प्लस में 0.07 यही तो लिखा जाएगा एके करके तोड़ दिया मैंने इसका यहां पे एकाई धाई तो यह एक इसको तो ऐसे लिख सकते है फिर इसको 0.5 0.07 ऐसे लिख सकते है तो इसको मैं लिख सकती हूं 2 इंटू 10 रिस जोपावर 1 प्लस में इसको लिख सकती हूं 5 10 डीटू फावर 0 तौ वही नी होगी 0 1 फिर तू इस तरीके चलती जा रही है ठीक है एसे ही यहां पे 5 इसे अचानर हलम माइनस 1 प्लस में 7 इंटो 10 रेस्ट पावर माइनस 2 इस तरीके से लिखा जा रहा है तो यह एक फॉर्म के उसकी हो गई आपके 25.57 की 10 बेस्ट सिस्टम में हो गई है ठीक है कि 10 की पावर 0 1 सिक्वेंस चल रही है ठीक है इसलिए इसको क्या बोल रही हो मैं कि यह डेसिमल में है क्लियर है आप चलिए नेक्सट नेक्सट बाइनरी binary number system actually में क्या है बिटा binary number system मैंने आपको बताया है कि जो हमारा computer है वो सिर्फ 0 and 1 की language ही समझता है ठीक है यानि कि दो digit की ही तो इसलिए दो इसका क्या हो जाएगा बेस हो जाएगा और इसके अंदर दो ही digit को understand किया जाता है यानि कि 0 and 1 को ठीक है तो आपको यही लिखना है कि इन दिस system all number are represented using only two digits 0 and 1 ठीक है तो इसका बेस भी हमारा क्या हो गया है two हो गया है यहां पर यह जो 0 and 1 लिखा बिटा computer के अंदर 0 का मतलब होता है of और 1 का मतलब है all ठीक है तो यह भी आपको पता होना चाहिए the computers use only binary number system in the form of 0 जीरो का मतलब है पिटा ओफ and 1 1 का मतलब है on ठीक है अब अपने पास जो exam में आते है पिटा वो आते है कि convert कैसे करो कि आप किसी भी decimal को binary में फिर आएगा binary को decimal में लेकिन कई बारी जिसे 25 decimal है decimal को binary में फिर binary से decimal में लेकिन 25.57 फ्रेक्शनल था फिर फ्रेक्शनल को decimal में और decimal से फ्रेक्शनल में तो यह दोनों ही हमें क्या देखने है conversion देखने है पहले simple का देखेंगे यानि कि simple integer type के जो आपके fractionally integer simple उसके आप कैसे simple उसका जो decimal है उसको आप किसमें binary में convert करें उसके क्या rules होंगे वह rules लिखिए फिर मैं आपको उसको सिखाऊंगे कि कैसे करते हैं तो आप फॉस्ट लिखे रूल्स फॉर कंवर्टिंग डेसिमल नंबर टू बाइनेरी नंबर एक बड़ी आप रूल लिख लिजिए फिर जब मैं इसका example करवांगे फिर इन रूल्स को समझाऊंगे ठीक है फिर इन रूल्स को समझेंगे गो ओन डिवाइडिंग दा गीवन डेसिमल नंबर बाइ बेस टू अंतिल दा कुछिंट इस जीरो ठीक है नेक्स रूल है रिकॉर्ड दा रिमेंडर अप्टेंट आफ्टर इच डिवीजिन अप्टेंगे रिमेंडर टीरेंड़ दाद नेक्स आफ्टर अंत्ऺंगे रिमेंडर्छ टिका रिमेंडर् तो यह हमारे रूल से अब मैं इसका एक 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 जामपल लेकर आपको बताती हूं उसके बाद इसको डिसकस करूंगी तब आपको और ज्यादा इजी हो जाएगा ठीक है तो एक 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 जामपल ले लिजिए आप लिखिए इसकी अंदर एक्जामपल की कनवर्ट 33 टू बाइनरी 33 कि इसमें टैन बेस में यानिकि डेसिमल है डेसिमल से बाइनरी में जाना है ठीक है आपको क्या करना है इसमें ध्यान दो आपको 33 को जैसे सिंपली आपा डिवाइड नहीं करते थे सिंपली आप डिवाइड नहीं करते तू से वैसे डिवाइड करना है ठीक है तो टू से क्योंकि बेस टू था पाइनरी का बेस टू होता है इसलिए टू से डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो और यहां पर कितना हो गया अपना 12 13 हो गया तो 2 6 12 अभी एक रिमेंडर बच है उनको यहां लिखना है ठीक है फिर इसको दुबारा से करते हैं 28 16 यहां तो कुछ नहीं बचा जीरो कि ये सरी मतलब ना आज़े में तुप ये सारा खतम ना ओज़े जब तक ही डिवाइड खरने वाले नहीं इसको और डिवाइड ही ना कर पाई ठीक है जब तक डिवाइड करेगा तब तक लिखना है तो दो चोक आठ दो दुनी चार दो एक अम तो सारा खतम हो गया अगे ये 2 नहीं कर सकता तो हमें क्या करना है इसके अंदर यहां यह होता है MSB, Most Significant Bit, यह होता है LSB, Least Significant Bit, तो आपको क्या करना है Most Significant Bit से Least Significant Bit तक अपने डेटा को लिखना है, तो यानि कि लिखा जाएगा 10000001 ठीक है, यह क्या हो गया बिटा आपका decimal में, वो binary में, तो इसका मतलब हमारा 33 जो की decimal में था, वो किसकी equal आएगा 10000001 के इंदा binary, समझ में आया, अब इसको step को देखो, Go on dividing the given decimal number by base 2, जो भी number दिया है decimal, उसको base 2 से divide करते जाओ, कब तक, जब तक यहाँ पे, मतलब या तो उससे divide ना हो जाए हो, या फिर 0 मतलब उसमें आ जाए, इस तरीके से, ठीक है, Record the remainder obtained after each division, जो भी remainder आ रहा है, उसको record करते जाओ, ठीक है, The remainder taken in the reverse order give the binary representation of number, जो reverse order का remainder रहेगा, यह तो क्या है, एक particular उसको order का हो गया, यह क्या है, reverse, ठीक है, Forward, यह reverse, reverse order का, जो remainder रहेगा, वो आपका binary देकी चाहेगा, समझ में आया, इतना समझ में आ गया, ठीक है, मैं एक बारी काम करती हूँ, कि verify करने के लिए, आपको binary to decimal के भी rule अभी लिखवा देती हूँ, और फिर इसका भी example करवा देती हूँ, ठीक है, binary से decimal के भी rule लिख लो, और उसका example ले लेते हैं, यही ले लेंगे ना, इसको ले लेंगे, इस से गेर निकाल के बता दूँगी मैं आपको, है ना, तो आप इसी को लिख लेजिए, rules for converting binary number to decimal, क्या rule है, first, multiply the bits by 2 raise to power n, जहां पर n की value 0, 1, 2 and so on होगी, अब आप यह सोच रहे होंगे, मैं मैं जीरो क्यों लिया, यह 0 क्यों लिया, वो इसके लिया बिटा, क्योंकि जब हम decimal भी लिखते हैं, तो पहले 10 की power 0, फिर 1, 2, 3, 4, इस तरीके से लिखते हैं, लिखते हैं न, इसी लिए इसके अंदर भी इसी तरीके से चीज़े स्टार्ट करती जाएं, ठीक है, starting from LSB, अब हमने जो value लिखिया है, वो MSB से LSB तक लिखिया है, और यह 2 raised to power 0, 1, 2, 3, यह जो start होएगा, वो LSB से MSB की तरफ जाता जाएगा, ठीक है, फिर second step, second step के अंदर कहता है, the sum of these products gives the equivalent decimal number, ठीक है, और यह product का जो sum करेंगे, वो क्या देगा, आपका total दे देगा, मतलब जो भी से multiply करके फिर आया, फिर प्लस, फिर दूसरे से करेंगे फिर प्लस, फिर तीसरे से करेंगे फिर प्लस, यानि इसका एक इसके साथ multiply फिर प्लस, इसका दूसरे इसके साथ multiply फिर प्लस, फिर तीसरे का तीसरे के साथ फिर multiply फिर प्लस, ठीक है, इस तरीके से करते जाएंगे एक्जामपल लोंगी तो और ज़्याद़ एजी हो जाएगा ठीक है तो आप देखो इसी का ये एक्जामपल ले लेते हैं convert example convert 1 0 0 0 0 1 2 2 decimal ठीक है यानि ये बाइनरी में है इसको डेसिमल में convert कीजिएगा कि क्या आएगा ठीक है करते हैं पहले लिख लीजिए 1 0 0 0 0 0 1 ठीक है हमने क्या कहा था हमने आपको ये कहा था कि multiply करना है देखो ये जो बाइनरी डिजिट होते है वो आपके दो के होते है जीरो और 1 लेकिन संग्ल एक बिट विट इसको बिट कहा जाताए संग्ल आपको सब्स्साइलों क्या के इसको दो डिजिट की सम उसको क्या जाते है कि 0 से 1, जितने आपने लिये हुए हैं, तो इसकी value 2 की power रहेगी, इसकी भी 2 की power, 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 ठीक है, यह 0, फिर 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है, जो भी करते जाओगे, फिर इनको सबको plus कर देना, ठीक है, यहां देखो, 1 into 2 raise to power 3, plus में 0 into 2 raise to power 1 minute, 3, 3, 4, यह बिटा 5 है, ठीक है, 2 की power 4, प्लस में 0 into 2 की power 3, प्लस में 0 into 2 की power 2, प्लस में 0 into 2 की power 1, प्लस में 0, प्लस में 1 into 2 की power 0, ठीक है, अब 2 की power 5, यह तो 32 होता है, 32 को 1 से multiply किया, तो 1 ही आया, यह तो सारा 0 है, यह तो 0 ही हो गया, प्लस में 2 की power 0, 1 into 1, 1, यह कितना आगे तो आपने यही तो बोला था कि दैसिमल का 33 इसकी इकल होता है तो इस बाइनरी का रिजल्ट ही आ गया हमने प्रूफ करके दिखा दिया समझ में आया कि नहीं हमने प्रूफ करके दिखा दिया अब हमें क्या करना है इसके अंदर अभी तो आपने इंटीजर वैल्यू ली थी अभी तो आपने एक integer value ली थी और उसको binary में convert कर दिया, ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें आप decimal value लेनी है, और उसको क्या करना है, आपके binary में convert करना है, और फिर decimal का binary जो आपका है, उसको दुबारा से decimal fraction वाले के अंदर ही convert करना है, ये दोनों काम आपको करने है, ये हम कर कर दूसरा रविरें ज्यूवत कर दाता है, और आप एक权ता है, ये रे इंद कर दिते हैं, कि टेंडे साहता है, विज रेते हैं, विध। ये किस विर में दोनी दोना है है, रावी और लूपने है, उय्म है, विवल इभ को मैं नया है, प्से भ denis, जू रखनी सूम, को एक